जय हिंद दोस्तों, कैसे हो आप लोग। स्वागत है आपका मेरे YouTube channel पे। मैं उम्मीद करता हूँ ठीक ठाक होंगे। तो आज हम देखने वाले हैं RS live का वीडियो, छोटा सा Asia longest double decker the Mahamahim metro, ये देखने वाले हैं। तो देखते हैं इस वीडियो में क्या दिखाया है। पहले वीडियो देखते हैं, वही पुराना मैटर। वीडियो पे नए आए हो तो सब्सक्राइब करके जाना। इस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। चलो देखते हैं पहले।
इससे पहले कि वीडियो को स्टार्ट करूँ, आपसे रिक्वेस्ट है यार चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि बहुत ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है। और सच बताऊं तो मैं चाहता हूं कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा सिटी का आपको ग्राउंड अपडेट दिखा सकूं, ज़्यादा से ज़्यादा प्रोजेक्ट इस देश में जो चल रहा है उनको दिखा सकूं, लेकिन उसमें बहुत ज़्यादा एक्सपेंस लगता है और किसी और सिटी में जाकर अपडेट दो वो तो बहुत ही एक्सपेंसिव होता है।
बिल्कुल बिल्कुल RS भाई कर लिया सब्सक्राइब तुरंत ही भाई।
तो इसलिए यार सब्सक्राइब कर लेना। और हाँ, एक thanks button है, उसको भी क्लिक कर देना। आपको पता ही है किसी और सिटी में जाओ तो कितना सारा खर्च होता है, ट्रेन से लेकर टैक्सी, टैक्सी से लेकर होटल, होटल से लेकर फूड तक। तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना और thanks button पे भी क्लिक कर देना। आप समझ ही गए होंगे मैं क्या कह रहा हूँ। तो चलो अब अपडेट देखते हैं Nagpur का एक और। हेलो एवरीबॉडी, I hope कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। Nagpur में आपका स्वागत है। और अगर Nagpur आओ तो एशिया के सबसे लंबे मल्टी लेयर viaduct को अगर नहीं देखो तो आपने कुछ नहीं देखा है।
डक्ट
और आज मैं आपको वही दिखाने वाला हूं।
और अच्छा इसके बारे में बता रहा है क्या?
मेरे पीछे जो आप देख रहे हो यही वो multi layer viaduct जो कि इस जगह पर NHI और maha Metro के गठबंधन से बना है जी।
ये double decker जो
और ये आपको उदाहरण देगा किस तरीके से सरकारी संस्थाएं जब आपस में काम करती है तो क्या कमाल का बनाती है। और वही कुछ आपको यहाँ पर Nagpur में देखने को मिलेगा। इस जगह पर NHI और maha Metro ने साथ में मिलकर काम किया और जरा देखिए क्या कमाल का यहाँ पर एक मल्टी लेयर viaduct बनाया है।
ये नितिन गडकरी जी का बहुत शानदार प्रोजेक्ट था ये।
चलिए इस viaduct पे हम और आप ड्राइव करते हैं और जरा देखते हैं कि कितना खास है ये।
क्या मेट्रो, खूबसूरत मेट्रो लग रही है यार देखने में, क्या मेट्रो है,
इस देश का ही नहीं, एशिया का सबसे लंबा मल्टी लेयर viaduct. से Nagpur आया हूं तो इस मेट्रो में ट्रेवल करना तो बनता है, क्या बोलते हो, है ना? चलो आज तो नहीं, कल ट्रेवल करूंगा। इससे पहले कि इसके ऊपर ड्राइव करते हैं, पहले मैं बताता हूं कि नीचे इसके क्या कुछ काम किया जा रहा है, क्योंकि ये फ्लाईओवर तो बनकर तैयार हो चुका है, मेट्रो की लाइन जैसा कि आपने देखा ऑलरेडी एक्टिव है, लेकिन नीचे अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो जो रोड है उसको भी बनाया जा रहा है।
क्या बोलते
राइट हैंड साइड में मेरे हैं एयरपोर्ट मेट्रो स्टेशन जहां से ये स्टार्ट हो रहा है, और लेफ्ट हैंड साइड में मेरे अंजनी मेट्रो स्टेशन, वहां पर जाकर ये खत्म होगा। स्टार्ट हम और आप एयरपोर्ट मेट्रो स्टेशन से करेंगे, लेकिन उससे पहले इस पॉइंट पर अगर आप देखेंगे यहाँ पर रोड भी बनाया जा रहा है। इस तरफ का ये जो रोड देखोगे ना तो ये बनकर तैयार हो चुका है, पूरी तरीके से कंक्रीट का बनाया गया है। उसके बाद यहाँ पर जगह दी जा रही है वॉक करने के लिए, हमारे आपके लिए साइकिलिंग ट्रैक भी दिया जाएगा। और ये जो देख रहे हो ये है ड्रेनेज सिस्टम जी।
ऊपर पूरी तरीके से फ्लाईओवर जो है वो बनकर तैयार हो चुका है। गाड़ियां भी आपको दिखती है, मेट्रो भी दिखती है, वो तो मैंने आपको दिखाई दिया है। नीचे भी यहाँ पर कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है। इस तरफ तो बन चुका है, अंजनी की तरफ जाओगे तो इस तरफ है अंजनी, तो यहाँ पर बन चुका है, लेकिन दूसरी तरफ अभी कंस्ट्रक्शन का काम चल ही रहा है। ये देखो, जब आप अंजनी से एयरपोर्ट की तरफ जाते हैं तो यहाँ पर आपको दिखेगा कि नीचे लेन बनाने का जो काम है वो किया जा रहा है कंक्रीट के मसाले की मदद से। एक ही पिलर पे ये पूरा बनाया गया है। एक पिलर दिखेगा जिसके ऊपर फ्लाईओवर है और इसी एक पिलर के ऊपर आपको दिखेगा मेट्रो भी जी। और ये जो आप देख रहे हैं ये इस देश का फ्यूचर ट्रांसपोर्ट सिस्टम है, क्योंकि ऐसे ट्रांसपोर्ट सिस्टम की जरूरत इस देश में बहुत ज़्यादा पड़ने वाली है, क्योंकि एक ही स्पेस को यूटिलाइज करके आप दो फैसिलिटी प्रोवाइड कर सकते हैं और ऐसा आपको अब आने वाले वक्त में बहुत सारा देखने को मिलेगा।
ये मेट्रो बड़ी मस्त बनाई है यार, ये Nagpur Metro बड़ी मस्त है। क्या कलर है इसका। ये नाइट का व्यूज बड़ा डेंजर है यार, देख कितना अच्छा लग रहा है, जैसे कोई <laughs> सैटेलाइट जा रही है, aliens. 3.14 kilometre multi layer viaduct. Nagpur के संतरे बड़े मस्त है, फेमस है।
चलिए, इस जगह से स्टार्ट होता है ये फ्लाईओवर और हम और आप फाइनली इस फ्लाईओवर पर एंटर कर चुके हैं।
ये चालू हो गया।
इस पे जो स्पीड लिमिट है वो है 50 किलोमीटर प्रति घंटे का और इसी फ्लाईओवर के ठीक ऊपर आपको दिखेगा maha Metro की लाइन, यानी कि Nagpur Metro की लाइन। और वैसे इस जगह पर ना Nitin Gadkari साहब की जितनी तारीफ करो उतनी कम है, क्योंकि ये आइडिया उन्हीं का था कि एक ही स्पेस को यूटिलाइज किया जाए दोनों पर्पस के लिए, फ्लाईओवर और मेट्रो के लिए।
अच्छा, maha Metro बोलते नागपुर। हाँ मैंने बोला था ना शुरू में,
अब जब ये बनकर तैयार हो चुका है तो आप अगर आप नागपुर में आते हो और खासकर एयरपोर्ट की तरफ से जब आप आगे की तरफ जाते हो अंजनी की तरफ, तो आपको बिल्कुल भी एहसास नहीं होता। 5 से 10 मिनट में आप अपने सफर को तय कर सकते हो। लेकिन जब ये मल्टी लेयर ट्रांसपोर्ट सिस्टम यहाँ पर नहीं था तो इसी सफर को तय करने में आपको तकरीबन 1 घंटे लगते थे। सोचिए नागपुर के लोगों का कितना सारा टाइम सेव हुआ है इस एक परियोजना के बनने से।
तो लगते थे, बिल्कुल लगते लगते, एक घंटा पक्का लगता।
बेशक इसकी लंबाई बहुत ही छोटी है, लेकिन इसका इंपैक्ट बहुत ही बड़ा है। और ऐसा नहीं है कि इतना ही किलोमीटर ये बनाने वाले, फेज 2 जो इसका है उसके ऊपर ऑलरेडी काम चल रहा है और आने वाले वक्त में ये और भी लंबा हो जाएगा जी। और इसी वजह से ना जो नितिन गडकरी है ना, वो लोगों के इतने फेवरेट है, क्योंकि वो जो लोग हैं जो Travel करते हैं उनकी प्रॉब्लम को समझते हैं और इसी वजह से इस देश में आप इतने सारे हाईवेज और एक्सप्रेसवे देखने को मिलते हैं। जी हाँ, जो हमने और आपने सोचा है वो इन्होंने करके दिखाया है। या फिर अगर कहूं तो जो हमने और आपने इंटरनेट पे किसी और कंट्री में देखा है वो इन्होंने इस कंट्री में बनाकर दिखाया है।
ये Nagpur है और मुझे बहुत खुशी है कि मैं तो इंजीनियर भी नहीं हूँ पर मुझे क्रेडिट मिलता है।
बिल्कुल, ये मैंने भी देखा था।
इस बार Guinness Book of World Record में हमारे मिनिस्ट्री ने 5 रिकॉर्ड बनाए और इसलिए स्वाभाविक रूप से ये एक कंपटीशन होनी चाहिए अच्छा से अच्छा काम करने की। और इसमें दीक्षित साहब को, अग्रवाल जी को और उनके टीम को मैं हृदय से बहुत बहुत धन्यवाद दूंगा। इसका क्रेडिट दीक्षित साहब को है क्योंकि Nagpur metro is one of the best metro in the country, quality wise और कॉस्ट वाइज।
और इसी वजह से ये सबसे लोकप्रिय नेता है इस वक्त पे इस देश में। चाहे आप किसी भी पार्टी को सपोर्ट करो, लेकिन नितिन गडकरी साहब ने जो काम किया है उसको आप नकार नहीं सकते। और हाँ, ये जो नितिन गडकरी साहब है ना, इनके अपोजिशन वाले भी इनकी तारीफ करते हैं। तो काम करो तो कुछ ऐसा करो कि आपके अपोजिशन भी आपकी तारीफ करे, और वही किया है इन्होंने, माननीय नितिन गडकरी साहब ने। क्योंकि आज जो इस फ्लाईओवर पे मैंने ड्राइव किया ना, सच में मजा आ गया यार।
ये इतना लंबा है, 3 किलोमीटर था, इतना इतनी देर लगती है।
और अगर आप Nagpur आओ तो अंजनी चौक पे एक टैंक देखने को मिलेगा आपको, इसको देखना बिल्कुल मत भूलना, क्योंकि ये टैंक बहुत ही खास है।
अभी खत्म हुआ है अंजनी चौक।
जब हमने पाकिस्तान को हराया था तो ये टैंक लेकर आए थे और यहाँ पर बीच चौराहे पे इसको रखा है ताकि मैं और आपको ये एहसास दिलाता है कि इस देश के सैनिकों ने बहुत बलिदान दिया है इस देश को बनाने के लिए।
<laughs> ये तो मस्त है, हम लोग चौक पे लगाते हैं इनको। यार पाकिस्तान का तो नहीं लगता है क्या? मैं इसका मेट्रो लाइन बनाई है इस बंदे ने।
तो कैसा लगा आपको ये वीडियो, आप मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। और अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिएगा दोस्तों।
ये बहुत अच्छा लगा।
मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, अपना ख्याल रखिएगा, जय हिंद।
ये ट्रेन देख के मेरे को बड़ा अजीब दुनिया में जा रहा हूँ मैं।
और हाँ, वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर भी कर दीजिएगा।
जय हिंद।
चलिए मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में।
बिल्कुल बिल्कुल, क्यों नहीं करेंगे, करेंगे। तो।
आगे उनका इंट्रो आएगा। तो RS भाई का video ख़त्म हुआ और आगे उनका इंट्रो चलेगा, शायद 22-23 सेकंड का है। तो बहुत अच्छा व्यू दिखाया, मैं बहुत दिन से तरस रहा था इस व्यूज़ के लिए। RS भाई आपने बहुत अच्छा व्यूज़ दिखाया, इस व्यूज़ के लिए तरस रहा था मैं। कब बहुत दिन से सोच रहा था कि मैं एक चीज़ नहीं देख पाया, maha Metro का सिस्टम नहीं देख पाया। आज उन्होंने ऊपर चढ़ के भी दिखा दिया, मेरे को बड़ा अच्छा लगा, बहुत अच्छा लगा मेरे को ये चीज़ देख। इस चीज़ के लिए तो मैं बहुत दिन के बाद में देखा है, बहुत अच्छी 3 लाइन की अच्छी लाइन बनाई है, बहुत अच्छा। नितिन गडकरी साहब को कहते हैं कि उनका यानी सबसे फेवरेट प्रोजेक्ट है वो, तो अच्छी बात है। नितिन गडकरी जी का सबसे फेवरेट प्रोजेक्ट है ये, तो बहुत अच्छा है। नितिन गडकरी जी ने इतनी अच्छी मेट्रो लाइन यार, एक खंबे पे दो दो चीज़ चलानी बहुत अच्छी बात है। <laughs> ये भारत के लिए एक अनोखी है। कहते हैं कि एशिया का लंबा ब्रिज है डबल डेकर, एशिया का लंबा नंबर 1 है ना, तो बहुत अच्छी बात है यहाँ। और मज़ा आया आपका video देखने में, और मैं उम्मीद करता हूँ कि नितिन गडकरी जी ऐसे काम करते रहें और इंडिया का नाम चलता रहे। कहते हैं कि पांचवा वर्ल्ड रिकॉर्ड बना है गिनीज बुक में। नितिन गडकरी जी का वो बयान था, उसमें उन्होंने बताया इस चीज़ के लिए, बड़ा अच्छी बात है। अगर गिनीज बुक में रिकॉर्ड हुआ है तो बहुत अच्छी बात है। तो जिस दिन पढ़ाया जाएगा तो वो नाम ज़रूर आएगा कि उस बंदे ने बनाया। आज नहीं, आज तो जनरेशन क्या पढ़ेगी वो जानती है, आगे भूल जाएगी तो वो ज़रूर याद रखेंगे सारे लोग। तो बहुत अच्छा RS भाई ने सारा ये ऊपर चला के अच्छा दिखाया, मेरे को बड़ा आनंद आया इस वीडियो में। और लेते हैं विदा, जाने से पहले अगर video अच्छा आए तो सब्सक्राइब करके ज़रूर जाना, और RS भाई का लिंक है video का वहाँ नीचे बॉक्स में दे दूँगा, आप जाके भी देख लेना। और लेते हैं विदा, जय हिंद जय भारत।